हेलो केंज, वेल्कूम टु प्रियास कीशन, आज रों बनाएंगे फेज चीज सांड्वीच, चलो लेखते हैं, फेज चीज सांड्वीच बनाने के लिए एक तीन चीजों की आवशिप्ता होगी, यह मैंने फ्वाइट ब्रेट दिया है, चीज स्लाइस, फेज चीज रेड कैप्सिकम, एलो और ग्रीन कैप्सिकम, बिल्कूल बारी कट करके लिया है, एक उबाला हुआ आलू और स्मैश करके लिया है, बिंस लिया है, कट करके, देखो बिल्कूल बारी कुख्रों में कट किया है, कटा हुआ अधरक और फ्लसन, कटी भूई हरी मीर्च, एक च में कोपत बटर तेस्ट के लिए नाम हो डिया है सपेद तीं और मॉजयेरिय्ला चीप्स सैंड्विच के लिए कोई ऐसा उक क्याओं प्राउन पे हैं और चीह प्लास कोई नहीं यह जो टाक्सी काम और बींस है इनने हो बाला नहीं है जस्ट इसको खलका सा स्क्रणुची इस इन्लामिच और बींस को थोड़ा पकाते है देखो इड़र एक प्यान रखना है अभी हम इसमें डालते हैं थोड़ा बटर बटर डालने के बाद इसमें बींस डाल देते हैं चाहे तो आप बॉइल भी कर सकते हैं और अभी इसमें डालते हैं एक खरी सिंद्लामिच लान शिंद्लामिच और एक एलर सिंद्लामिच और इसको जास वन मीनाच इसी तरह से रुका खरी से रही है और एक खरी से रही है थोड़ा समय ड़कान रखते हैं इसके रुपार ड़कान रखते हैं ताकि हमारी सब्सक्री जल्दी से सब्चलेगी देखो 30 सेकेंड हुआ है इसके तरह ड़कान निकाल ती हूँ और कटा हुआ लसन और अजरत में इसमें जालती हूँ देखो मैंने कटा हुआ लसन और अजरत बात में जालती हूँ क्योंकि मुझे रसन और अजरत का फ्लेवर स्टॉर्म चल्दे मैं अभी ग्यंस आफ करती है और इसको थंदा होने देते हैं थंदा होने के बारे एक बाल में हमें इसको निकालेंगे और चीज आफ सारी चीजे चीज अलू दालके हम इसको निक्स करेंगे चलो इसको थंदा होने देखो यह थंदा भी हुआ है और देखो कितना अच्छा कलर्फुल दिख रहा है अभी हम इसमें डालेंगे यह ब्लैक पिपर कावी मिच और इगानू और यह स्मैश किया को आलू मैं तो थोड़ा टैस्स के लिए लमक डाल देते हैं नमक मैंने कम डाला है क्यांकि चीज में नमक होता है उसमें चेजों को मिक्स करेंगे अभी इस से कीजों को महधी लिना चीज इसको आछिस स्लिसी में मिया है है कि अपक्लिक्ति स्लाइस लाही आativas महले लिए टो आप इसमें चाधा चीआस बहुत जाल। मसें टीके लाउना है उन्टी स्थम्मोड आप गुंठ इछ ये से तरह सशंद ब्लेड लहें कि इसके ऊपर रिखाए तो आप घंड लगा सकते हो नहीं तो स्वास लगा सकते हो कोई हरी चक्नी है आपके पास वह भी लगा सकते हो लेकिन मैं जस थोड़ा इसमें इसके उपर बटर स्प्रेड करूंगी और एक चीज स्लाइस आभी इसके उपर एक मिश्रन डालूंगी इसको अची तरह से स्प्रेड में हैं इसके ऊपर चाहे तो आप फिल से एक शीज स्राइस रख सकती हो नहीं तो डायरेक्क्ती इस aडर्एस आप से हमाई को प्रेस करेंगे देखव इसी तदा से सैंड्विच बनाएंगे और तब इक ऊपर इसको सीखेंगे चला हम इसको सीखते हैं देखवा इधर में इने तदा अगराम करने के लिए रखा है इस लाइस को ऊपर से इसी तरह से बढ़ा बज़र लगाते हैं सिफ एक साइट से जा प्राउन क्रिस्पी होने तब हम इसको सीखेंगे तक तर फिर दूसरी भी प्रेस हम तैयार करेंगे देखवा इसके ऊपर मैं खोड़ा सा एक डबकन रखती हूँ क्यूंकि ऊपर से प्रेस होना चाहिए अच्छी तरह से तब हमारा एब्रेट अच्छी तरह से बन रहेगा चाहिए तो आप एब सेंड्वीच मेकर में भी बना सकते हों तो इसको निकालते हैं और इसके उपर क्लेटी हम देखालेंगे तीस्पी बन रहेगा तो अब इसको दूसरी साइट से भी हम बटर लगाए और अभी इसमें लगे तो तीट आप चाहिए तो दोना साइट से भ मी क्राम जबर सेंड्यों, अब चाहिए तो जीक हम इसको आप ए पशनक सेंदेंगे तो अब हम इसको डूसरी साइटस हमां दूसरी साइट से उस किरों ईपर से उसको प्राए अटिन्स क्रेस करें आए रखो दुछारी सरसे कितने अच्छा एक सी ब्राउम देखते हैं अभी मैंने सकाओ प्लेट में निकालती होते हैं तो इसी तरह सेमर में ये सारे सेंविश क्लेट होते हैं वह थी जम्हाद लिभी इसको दशिमर डुच्सोर सेंवaltetो है सारे च्रेट में तयार है कि बराबर बीशने इसको करते लेंगे देखो कितना अच्छा ये सेंट्वीच बने के तयार थे थोड़ा देखो रेट करने के लिए उसके साथ सर्फ करने के लिए मैंने सालर भी मनाया थी देखो ये चीज सेंट्वीच देखो अंदर से ये मेल्टेड चीज कितना अच्छा चीज मेल्क हुआ है और सारी पेजिटेबल्स भी दिख रहे हैं कुछ कलर खुल और बहुत ही ये टेस्टी चीज सेंट्वीच बनके तयार थे आंपी चल इसी तरह से रेक्षास के रिए प आपको भी बहुत पसंद आएगा आपके आनव बहुत शेयर कीजिए मेरे चानल के लिए जो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए फिर हम मिनते भी नए रेसिपी के साहँ तब तक के लिए गुद्बाइ थाव नेश्यू से अ झाल